भारत के ओफिस बिनर रवीच चंदन अश्विन इस समय इंग्लैंड में हैं क्योंकि भारत और इंग्लैंड के बीच चार अगश से पांच टेस्ट मैचों की सिरीव सुरू हो रही है इस टेस्ट सीरीज की तैयारियों के लिए आर अश्विन ने एक बड़ा फैसला किया है अश्विन काउंटी क्रिकेट खेलने वाले हैं इसी वज़े से आर अश्विन को 11 जुलाई से ओवल में शुरू होने वाले समर सेट के खिलाफ काउंटी चेंप्रेंशिप मैच के लिए सरे टीम में शामिल किया गया सरे की टीम की तरफ से इस बारे में एक आधिकारिक बयान भी जारी किया गया है आपको बता दे कि आर अश्विन को न्यूजिलेंड के काईल जमिनसन की जगए सरे टीम में शामिल किया गया है काईल जमिनसन पिछले हफ़ते एमपा शायर के साथ सरे के मैच के पहले दिन लिउट इंजिरी का सामना कर रहे थे और वो मैदान पर आगे कोई हिस्सा नहीं ले पाएंगे जमिनसन की चोट की गंभीरता को समझने के बाद सरे के क्रिकेट निदेशक एलेक इस्टिवर्ड ने अश्विन को इस इस्थेटा के लिए टीम में शामिल करने की प्रक्रिया शुरू कर दी थी क्योंकि टीम आखरी दो ग्रूप मैच जीत का डिवीजन वन का सपना देख रही है सरे कलब और अश्विन दोनों इस मैच में खेलने के लिए सहमत हो गए हैं अश्विन पिछले मैंने भारत की विश्व टेस्ट चंपिन्शिप फानल के बाद इंग्लैंड में ही रुके हुए थे वो इंग्लैंड के साथ अपनी टेस्ट सिरीज से पहले इस मैच के बाद भारत की टेस्ट टीम के साथ जड़ आएंगे अश्रीन को इस मैच का फाइदा इसलिए भी मिलेगा क्योंकि भारत और इंगलेंड की भी चौथा टेस्ट मैच इसी मैदान पर खेला जाएगा ऐसे में उमीद है कि सरे की तरफ से खेलते हुए अश्रीन को जो फाइदा मिलेगा उसका इस्तेमाल वो इंगलेंड के खिलाफ मैच में जरूर करके दिखाएंगे और टीम को जीत दिलाएंगे